नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको एक ज़रूरी सूचना देने जा रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से इसको पढ़िएगा, देखिएगा। और नई लेटेस्ट एकदम वैकेंसी आई है आपकी यूपीपीसीएल की। पद का इसमें क्या नाम है, तो पद का नाम है एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, कार्यकारी निदेशक का यह पद है। यह पद आपका यूपीपीसीएल के अंडर में निकाला गया है, तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। फॉर्म आपका 19 तारीख से भरना शुरू हो चुका है तथा यह इसकी लास्ट डेट है 12, यानी कि अगले महीने के 12 तारीख तक यह फॉर्म भरा जाएगा। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। इसी वैकेंसी के बारे में हम बात करेंगे। एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट यानी कि कार्यकारी निदेशक की यह वैकेंसी है। हाल ही में इसका जो फॉर्म है भरा जाना शुरू हो चुका है। तो इसी वैकेंसी के बारे में यह वीडियो है, पूरा डिटेल आपको इस वैकेंसी के बारे में बताया जाएगा। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग इस फॉर्म को ज़रूर भर दीजिएगा। जिन्होंने ग्रेजुएशन किया हुआ है वे लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस फॉर्म को आप जल्दी से जल्दी भर दीजिएगा। जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं इस वैकेंसी से रिलेटेड मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ, तो इसको आप एक बार वीडियो को देख लीजिएगा, फिर आप फॉर्म को जाके ज़रूर भर दीजिएगा। काफ़ी अच्छी यह वैकेंसी है और लगभग आपके इसमें जो है 1033 पद हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका आवेदन जो है 19 तारीख से स्टार्ट हो चुका है और अगले महीने के 12 तारीख तक जो है इसमें आप फॉर्म भर सकते हैं। कुल पद इसमें आपके 1033 हैं। पद का नाम मैंने आपको बता दिया है, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का यह पद है। 416 जो है इसमें सामान्य वर्ग के लिए सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 103 सीटें हैं और ओबीसी के लिए 278 सीटें हैं और एससी कैटेगरी के लिए आपकी 216 सीटें हैं और आपकी एसटी कैटेगरी यानी कि अनुसूचित जनजाति के लिए 20 सीटें इसमें रखी गई हैं। तो काफ़ी अच्छी सीटें भी इसमें हैं, 1033 टोटल सीटें हैं। और इसमें वेतनमान कितना है, सैलरी कितनी रहेगी, तो वेतनमान आपका जो है मैट्रिक्स लेवल जीरो फोर के अंतर्गत जो वेतनमान आपका है सत्ताईस हज़ार दो सौ रुपये से लेके छियासी हज़ार सौ सौ रुपये तक का वेतनमान है। प्लस इसमें आपको अलग से भत्ते भी मिलेंगे, तो काफ़ी अच्छी सैलरी भी इसके अंतर्गत है। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि जल्दी से जल्दी इस फॉर्म को आप ज़रूर भर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे मैंने पद के बारे में बता दिया है, पद क्या है और इसके अंतर्गत जो है आपकी टोटल कितने वैकेंसी निकाली गई हैं। इसके बाद फ़ीस कितना आपका है, तो फ़ीस आपकी सामान्य वर्ग के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए और ओबीसी के लिए फ़ीस आपकी ग्यारह सौ अस्सी रुपये है। एससी और एसटी के लिए आठ सौ छब्बीस रुपये है और विकलांग जो आएंगे उनके लिए जो है बारह रुपये की फ़ीस है। तो इसको आप देख लीजिएगा एक बार। और इसमें योग्यता क्या मांगी गई है, तो कोई भी सामान्य ग्रेजुएट, कोई भी सामान्य ग्रेजुएट जो है इस फॉर्म को भर सकता है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तथा एक चीज़ इसमें और मांगी गई है, टाइपिंग। टाइपिंग टेस्ट भी होगा, आपको टाइपिंग आनी मस्ट है, अनिवार्य है।
तीस वर्ड प्रति मिनट की दर से आपको जो है टाइपिंग करनी होगी। तो टाइपिंग इसमें मस्ट है। तो अभी तक आपने टाइपिंग को नहीं सीखा है, टाइपिंग आपको नहीं आती है, तो टाइपिंग आप ज़रूर सीख लीजिएगा, क्योंकि इसमें अगर आपको नौकरी करनी है इस UPPCL में एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की, तो आपको टाइपिंग आनी अनिवार्य है। तो आप हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग दोनों सीख लीजिएगा। तथा इसमें इसमें जो मिनिमम एज है वो 21 वर्ष मांगी गई है और मैक्सिमम एज जो है आपकी 40 वर्ष इसमें है, तो आप एज भी देख लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने योग्यता की बात कर ली है। और आगे यहाँ पे सिलेबस की बात करते हैं। सिलेबस आपसे क्या पूछा जाएगा, तो सिलेबस में आपका पहला पेपर होगा कंप्यूटर का, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कंप्यूटर के पेपर को पास करेंगे तभी आपका अगला वाला जो पेपर है वह चेक होगा। तो क्वालिफाइंग नेचर का यह पेपर है। इसमें जो है पचास क्वेश्चन में से आपके बीस नंबर आने अनिवार्य हैं। अगर आप बीस नंबर नहीं पाते हैं तो आपकी जो कॉपी है वह आगे चेक नहीं होगी, यानी कि यहीं से आप फेल मान लिए जाएंगे अगर आप कंप्यूटर में फेल हो जाते हैं तो। तो कंप्यूटर में जो है पचास प्रश्नों में से प्रत्येक प्रश्न आपका एक नंबर कराएगा, तो पचास नंबर में से बीस नंबर जो है पाना आपका अनिवार्य है। तथा इसमें जो है एक बटा चार की माइनस मार्किंग भी है। तो कंप्यूटर को अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा अगर आपको इस पेपर को क्लियर करना है तो। और सामान्य सा कंप्यूटर के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और ट्रिपल सी लेवल के जो क्वेश्चन होते हैं वही आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो ये पचास प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न आपका एक नंबर का रहेगा और इसमें जो है बीस अंक पाना अनिवार्य है। बीस अंक आप पाएंगे तभी आपकी कॉपी आगे चौकी चेक होगी, अन्यथा आप फेल माने जाएंगे। इसके बाद जब आप इस पेपर को क्वालिफाई कर लेंगे तो आपकी आगे की कॉपी चेक होगी। तो सेकेंड पेपर आपका किसका होगा, तो सेकेंड पेपर में आपके चार सब्जेक्ट हैं, जीएस का है, रीजनिंग का है, हिंदी का है और इंग्लिश का है। जीएस आपका पच्चीस प्रश्न पूछा जाएगा, रीजनिंग का आपका पैंतालीस प्रश्न पूछा जाएगा, इसके बाद हिंदी का आपका पचपन प्रश्न पूछा जाएगा, फिर आपका इंग्लिश का भी पचपन प्रश्न पूछा जाएगा। यानी कि टोटल कितने हो गए, तो टोटल आपके एक सौ अस्सी प्रश्न पूछे जाएंगे सेकेंड पेपर में, और टोटल जो है एक सौ अस्सी मार्क्स का आपका यह पेपर होगा सेकेंड वाला। याद रखिएगा आपका जो फर्स्ट पेपर कंप्यूटर का है इसके मार्क्स जो हैं सेकेंड वाले में ऐड नहीं किए जाएंगे, जोड़े नहीं जाएंगे, केवल यह सेकेंड वाला क्वालिफाइंग नेचर का पेपर होगा। बस आपको इसको क्वालिफाई करना है, बीस अंक इसमें पाना आपको अनिवार्य है। इसका जो मार्क्स है आपके सेकेंड पेपर में जोड़ा नहीं जाएगा, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो ये आपका सिलेबस है, ये ये चीज़ें आपसे और UPPCL के एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के पेपर में पूछी जाएंगी, तो इसको भी आप एक बार देख लीजिएगा। इसके बाद अगला स्टेज क्या है, अगर आप इस परीक्षा को पास करते हैं तो इस परीक्षा में पास करने वाले अभ्यर्थियों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो टाइपिंग के लिए कितने अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा? तो तीन गुना अभ्यर्थियों के पास देखिएगा, टाइपिंग के लिए जो है तीन गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। थर्ड स्टेज आपका तीसरा चरण है टाइपिंग का, टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट में जो है तीन गुना जो है आपके अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे। तो ये चीज़ आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। तथा आपकी जो टाइपिंग होगी, टाइपिंग का बीस मार्क्स रहेगा, बीस नंबर की आपकी टाइपिंग होगी, यानी कि एक सौ अस्सी नंबर का आपका वो सेकेंड वाला पेपर हो गया, सिलेबस वाला जो मैंने आपको बताया, और प्लस बीस अंक की आपकी टाइपिंग होगी। इसी के आधार पर आपकी जो मेरिट है वह बनेगी। तो टाइपिंग टेस्ट आपका पाँच मिनट का आपका समय दिया जाएगा टाइपिंग के लिए। हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपकी टाइपिंग होगी। तीस वर्ड प्रति मिनट मैंने आपको बताया था, पाँच मिनट में आपको टाइपिंग करनी होगी। टाइपिंग का अंक आपका बीस अंक निर्धारित है। तो अगर आप पाँच मिनट में तीस वर्ड प्रति मिनट की दर से टाइपिंग नहीं कर पाते हैं तो आपको जो है इसमें डिसक्वालीफाई भी कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। तथा आपकी जो हिंदी की टाइपिंग है यह किस पे होगी? तो हिंदी की टाइपिंग आपकी कृति देव जीरो वन जीरो या जीरो वन सिक्स पर है। तो अगर आपने अभी तक टाइपिंग को नहीं सीखा है तो इसी पर आप अपना टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिएगा। ये जो आपका दिया गया है ना सिलेबस में, यह दिया गया कि इसी पर आपकी हिंदी की टाइपिंग होगी। तो कृति देव जीरो वन जीरो या जीरो वन सिक्स पर आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो जो भी आप इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हैं या घर पर ही टाइपिंग सीखते हैं तो आप जो है इसी पर टाइपिंग सीखिएगा, क्योंकि आपका जो टाइपिंग का टेस्ट होगा इसी पर होगा। फिर इसके बाद टाइपिंग टेस्ट के बाद आपका फाइनल और रिजल्ट आएगा, फाइनल मेरिट बनेगी, उसी के आधार पर ही आपका सिलेक्शन होगा। तो टाइपिंग मस्ट है, बीस अंक आपके टाइपिंग कराएंगे। तो टाइपिंग तो आप ज़रूर से सीख लीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है अगर आपको इस पद पर बैठना है तो। तो यहाँ पे जो भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई है, इतनी इम्पॉर्टेंट है इस वैकेंसी के लिए। बाकी आपका जो यह एग्ज़ाम है यह होने की संभावना कब है? तो अक्टूबर लास्ट तक यह जो एग्ज़ाम है मुझे लग रहा है कि होगा। तो अगर आपने अभी तक इस फॉर्म को नहीं भरा है तो जल्दी से जल्दी इस फॉर्म को भर दीजिएगा। यह फॉर्म काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, अच्छी वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी सैलरी भी इसमें है। एक हज़ार तैंतीस वैकेंसी काफ़ी अच्छी है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस फॉर्म को आप भर दीजिएगा। बस बहुत ही सामान्य सा इसका सिलेबस है, सभी लोग ने पढ़ा ही होगा। अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं लगातार गवर्नमेंट जॉब की, तो वही वाला सब सिलेबस आपका गवर्नमेंट जॉब वाला सिलेबस है जो नॉर्मली पूछा जाता है, जीएस, रीजनिंग, हिंदी, यही सब आपसे पूछे जाएंगे। बस आपको करना क्या है, आपको टाइपिंग सीखना है, तो टाइपिंग आप ज़रूर सीख लीजिएगा। तो यह छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी इस UPPCL के वैकेंसी से रिलेटेड। I hope यह इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आएगी। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताइएगा। एक बार फिर मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस फॉर्म को जितना हो सके जल्दी आप भर दीजिएगा, काफ़ी अच्छी यह वैकेंसी है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.